नमस्कार, मैं pradyumn tiwari आप सभी के समक्ष उपस्थित हूँ। मित्रों, चार ग्रहों की युति का फल जानने के क्रम में आज हम बात करेंगे कि सूर्य, चंद्र, शुक्र और केतु की युति का क्या फल होगा। मित्रों, यदि आपकी kundli में किसी भी भाव में, किसी भी राशि में सूर्य, चंद्र, शुक्र और केतु एक साथ बैठे हों तो क्या फल होगा, आइए हम जान लेते हैं। मित्रों, यदि आपकी kundli में सूर्य, चंद्र, शुक्र और केतु की युति हो, यानी कि आपकी kundli में किसी भी भाव में, किसी भी राशि में सूर्य, चंद्र, शुक्र और केतु एक साथ बैठे हों तो जातक बुद्धिमान होगा, जातक विद्वान होगा। ऐसा जातक साहित्य और शास्त्रों का जानकार हो सकता है। ये कई विषयों के जानकार होते हैं। ऐसा व्यक्ति उदासीन प्रवृत्ति का होता है और उदासीन का मतलब कि हर चीज़ के प्रति ज़्यादा उत्साह से भरे हुए नहीं होते हैं। कोई भी काम है तो हो जाएगा, कर देंगे, इस तरह का विचार इनके मन में रहता है। और ऐसे लोग मन से अशांत, चिंताग्रस्त रहते हैं। ये लोग बाहर से भले ही बहुत खुश दिखते हों या फिर बहुत सुखी दिखते हों, लेकिन ये अपने मन में अंदर ही अंदर बहुत ज़्यादा अशांत रहते हैं। इनके मन में बहुत ज़्यादा अंतर्द्वंद चलता रहता है कि क्या करें, क्या ना करें। हर चीज़ में इनको कन्फ्यूजन होता है। जल्दी से ये कोई निर्णय नहीं ले पाते हैं। ऐसे लोग थोड़े आलसी स्वभाव के भी होते हैं, यानी कि हर काम को टालने की आदत होती है। कोई भी काम है तो लगता है आज नहीं अब कल कर लेंगे, कल नहीं परसों, इस तरह का विचार मन में रहता है। और ऐसे लोग अति कामुक प्रवृत्ति के होते हैं, चरित्र से थोड़े कमज़ोर होते हैं और इसी कारण से इनके प्रेम संबंध ज़्यादा बन सकते हैं या फिर इनका आकर्षण बहुत ज़्यादा रहता है विपरीत लिंगी के प्रति। विपरीत लिंगी यानी कि यदि स्त्री हो तो पुरुषों के प्रति और यदि पुरुष हो तो स्त्रियों के प्रति इनका आकर्षण ज़्यादा होता है और इसी कारण से इनके संबंध भी ज़्यादा बन सकते हैं। इन लोगों को स्वास्थ्य संबंधी समस्याएं होती हैं, यानी कि इनका स्वास्थ्य थोड़ा कमज़ोर होता है अथवा शरीर में कोई एक अंग में बहुत ज़्यादा परेशानी होती है। इन लोगों को गुप्तांगों से संबंधित परेशानी भी हो सकती है। इन लोगों के वैवाहिक जीवन में मतभेद होते हैं अथवा विवाह होने में परेशानी होती है या फिर विवाह देर से होता है।
इन लोगों के प्रेम संबंध अथवा अन्य कोई संबंध ज़्यादा दिन तक नहीं चलते हैं। अन्य कोई संबंध का मतलब है कि व्यापार में पार्टनरशिप हो अथवा ऐसे कोई दोस्ती मित्रता हो या फिर प्रेम संबंध हो, ये सब संबंध इनके ज़्यादा दिन तक नहीं चलते, ज़्यादा लंबे नहीं चलते। किसी भी व्यक्ति से इनकी दोस्ती तो जल्दी हो जाती है, लेकिन वो दोस्ती जल्दी ही समाप्त भी हो जाती है, अपने आप मन अलग-अलग हो जाता है, इस तरह से इनके साथ में होता है। यानी कि कोई भी दोस्ती या कोई भी संबंध बनता जल्दी है और बिगड़ता भी जल्दी है। इन लोगों को अपनी पैतृक संपत्ति लेने में भी परेशानी होती है। पैतृक संपत्ति से संबंधित कोई लीगल प्रॉब्लम हो जाती है अथवा कोई वाद विवाद हो सकता है। लेकिन ऐसे लोग सामाजिक कार्यों से अथवा धार्मिक कार्यों से खूब लाभ कमाते हैं। ये लोग यदि समाज में उतर करके कोई सामाजिक संस्था या एनजीओ वगैरह चलाएं या फिर समाज के लिए काम करें तो इनको बहुत लाभ होता है। अथवा ये लोग धर्म से संबंधित काम करें, यानी कि धर्म से जुड़ कर के काम करें तो भी इनको लाभ होता है। ये लोग कई विषयों के जानकार होते हैं, यानी कि कई कामों के विषय में जानने वाले होते हैं और ये चिंतन में लगे रहने वाले होते हैं, यानी कि अपने मन में ही कुछ ना कुछ विचार करते रहते हैं। ये लोग दिखने में सुंदर और तेजस्वी स्वभाव के होते हैं। ये लोग पराक्रमी भी होते हैं, शत्रुहंता होते हैं, अपने शत्रुओं को अथवा अपने विरोधियों को दबा करके रखने की कोशिश करते हैं। ये लोग थोड़े क्रूर प्रवृत्ति के भी होते हैं, यानी कि वैसे तो ये बहुत प्रेम करते हैं लोगों से और दया भी करते हैं, लेकिन यदि एक बार कोई व्यक्ति इनका दुश्मन बन जाए तो फिर ये उस व्यक्ति को बहुत क्रूरता से ख़त्म करते हैं, फिर उस पर दया नहीं करते कभी, यानी कि जल्दी किसी को माफ़ नहीं करते हैं। इन लोगों के कार्यों में रुकावटें आती हैं, यानी कि इनका कोई भी काम थोड़ी देर से होता है। कोई भी चीज़ यदि इनको चाहिए तो वो देर से मिल पाती है, इस कारण से थोड़ी परेशानी होती है। और ये लोग निर्णय भी थोड़ा देर से ही ले पाते हैं। निर्णय लेने में क्योंकि थोड़े कंफ्यूज रहते हैं, भ्रमित रहते हैं, इस कारण से समय रहते सही निर्णय नहीं ले पाते हैं और कई बार जल्दबाजी में गलत निर्णय लेकर के अपना नुकसान भी कर लेते हैं। इन लोगों को चर्म रोग यानी कि स्किन से संबंधित कोई रोग, स्किन प्रॉब्लम, स्किन डिजीज अथवा दंत रोग यानी कि दांतों से संबंधित कोई रोग या फिर दांतों में दर्द जैसी समस्या अथवा पेट से संबंधित रोग हो सकते हैं। परंतु इन सब के बाद भी यदि जातक मन लगा करके एक ही काम करता है और चरित्र से मजबूत बना रहता है, चरित्रवान बना रहता है, तो जातक को निश्चित रूप से लाभ होगा।
ऐसे लोग कभी-कभी अपने गुणों का या फिर अपनी जानकारी का सदुपयोग नहीं करते हैं, यानी कि ये लोग जानते तो बहुत सारी चीज़ें हैं, लेकिन उन चीज़ों का ये सदुपयोग नहीं करते हैं, इस कारण से इनको नुकसान होता है। इन लोगों को अपनी बुद्धि का और अपनी जानकारी का पूरा उपयोग करना चाहिए, इससे इनको लाभ होगा और धर्म से जुड़े रहना चाहिए, इससे भी लाभ होगा। मित्रों, आज हमने जाना कि सूर्य, चंद्र, शुक्र और केतु की युति का क्या फल होगा। आज के लिए बस इतना ही। आशा करता हूँ कि ये जानकारी आपके लिए सहायक होगी। नमस्कार।